Praise the Lord. वचन आगे कहता है कि वो जब उसी समय मर गए, हनन्याह मर गया, फिर जवानों ने उठकर उसकी अर्थी बनाई और बाहर ले जाकर गाड़ दिया। लगभग तीन घंटे के बाद उसकी पत्नी जो कुछ हुआ था ना जानकर भीतर आए। जब इन्होंने धन को अपने पास रखने की सलाह की होगी आपस में, इनमें से एक भी ऐसा नहीं था जो अच्छी सलाह दे पाए। शायद हो सकता कर बोलने को पत्नी भी बोल सकती, पति भी बोल सकता था कि नहीं, हमें ऐसा नहीं करना, हमें खुदा के भवन में सारा के सारे धन को देना है, हमें ऐसा नहीं सोचना, हमें लालच नहीं करना, हमें झूठ नहीं बोलना। पर उन्होंने एक ने वो एक दूसरे का पाप के अंदर क्या दे रहे थे, साथ दे रहे थे। जब एक के मन में आया कि हम वहां पर इस तरीके से बोल देंगे कि ये जमीन इतने की बिकी है, तो दूसरे ने उसको मना नहीं किया। दूसरे ने कहा हाँ ये ठीक है, ये आइडिया ठीक है, मैं भी इतने की ही बोल दूंगा या बोल दूंगी। आज संसार के अंदर भी लोग एक दूसरे का पाप करने में साथ देते हैं, उनको रोकते नहीं हैं। जबकि इनमें से पति पत्नी को किसी एक को रोकना चाहिए था, परंतु उन्होंने नहीं रोका। आज संसार के अंदर भी ऐसे ही होता है, अगर कुछ गलत होता है तो पत्नी पूरा साथ देगी, अगर कुछ गलत होता है तो पति पूरा साथ देगी। बल्कि हमें जब हम परमेश्वर को जानते हैं, जब हम एक अच्छी कलीसिया में जुड़े हुए हैं, अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर रहे हैं, तो हमें उस पाप के अंदर सहभागी नहीं होना, सहमति नहीं होना, बल्कि उस पाप से उनको रोकना है कि ये गलत है, ये वचन के मुताबिक है, ये डिसिप्लिन के अंदर नहीं है। ये बातें, ये वो बातें नहीं है जिससे परमेश्वर खुश होता है, ये वो बातें हैं जो परमेश्वर को निराश करती हैं, उदास करती हैं, क्योंकि पाप की मजदूरी मृत्यु है। क्या फायदा हुआ इन्हें? क्या कुछ फायदा हुआ? कुछ भी नहीं फायदा हुआ, अपने प्राणों को खवा बैठे हैं। जब हम संसार के अंदर इस तरीके की सहमति करते हैं अपने परिवार के अंदर या कहीं कंपनी के अंदर, कहीं भी जहाँ कहीं काम करते हैं, अपने जीवन के अंदर पाप करने की सहमति करते, एक दूसरे को रोकते नहीं हैं, तो उसका प्रतिफल हमें दंड के रूप में एक दिन जरूर प्राप्त होएगा। इसलिए जरूरी है कि अपने जीवनों को बदलें। अगर हम अच्छी कलीसिया में जुड़े हुए हैं तो अच्छी कलीसिया के कानून को भी अपनाना जरूरी है, उनके तौर तरीकों को भी अपनाना जरूरी है। जैसे खुदा के दास दासी कहते हैं उन बातों को मानना भी जरूरी है। जिस तरीके से वो परमेश्वर के वचन को बताते हैं उस वचन को इधर से सुना और इधर से निकालना नहीं है, अपने हृदय के अंदर उस वचन को रख लेना है ताकि आप पाप से बच सकें। जैसे ही उन्होंने सहभागिता दी पाप करने में, रोका नहीं है बल्कि उनकी सलाह के साथ एक हो गए, वैसे ही शैतान ने उनके जीवन के अंदर काम करना शुरू कर दिया। जब यहूदा ने मन के अंदर पाप आ गया, लालच आ गया, तो शैतान यहूदा के मन में समा गया। यहाँ पर भी शैतान उनके जीवन में काम कर गया और शैतान के झांसे में सिर्फ हनन्याह ही नहीं बल्कि उसका पाप में साथ देने वाली उसकी पत्नी जो सफीरा थी उसके जीवन में भी शैतान ने कब्जा कर लिया और दोनों ने पाप किया। तीन घंटे के बाद उसकी पत्नी आई है और उसको पता ही नहीं कि मेरे पति के साथ क्या हो गया। जब उन्होंने सलाह की होगी एक मन एकजुट हो कि कितना पैसा देंगे, उनके मन में ऐसा नहीं आया होगा कि हम दोनों इकट्ठे ही जाके देंगे, हम पैसा दे रहे हैं भाई, जमीन बेची है हमने, तो हम इकट्ठे, हम पूरा परिवार जाएंगे, दोनों पति पत्नी जाएंगे, खुदा के दास को जाके पैसे देंगे, वो ऑफरिंग उसके चरणों में रख देंगे। पर वचन में उनके बारे में कुछ लिखा ही नहीं है कि दोनों इकट्ठे आए। उसकी पत्नी को पता ही नहीं है कि तीन घंटे हो गए उसके पति की डेथ भी हो गई है। क्यों क्यों? क्योंकि उनके अंदर अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, वो एक दूसरे के प्रति प्रेम नहीं रखते थे, क्योंकि वो एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे थे। पर यहाँ पर वो अपने धन को लेकर आए हैं और पत्नी को पता ही नहीं है। तीन घंटे के बाद जब सब कुछ हो चुका है, उसकी डेथ हो चुकी है, तीन घंटे के बाद पत्नी वापस आ रही है, वो साथ नहीं आई, दोनों अलग अलग आ रहे हैं, क्योंकि अच्छी उनके अंदर एकता नहीं, यूनिटी नहीं थी, इसीलिए वो अलग अलग आए।
तब पतरस ने, जब पत्नी आई, किसी ने उसको कुछ नहीं कहा कि देख, जैसे कोई अगर कलीसिया के अंदर और लोग भी थे, वो लोग जानते तो होंगे कि इसके पति के साथ ऐसा हो गया, पर किसी ने कुछ कहा ही नहीं। कई लोगों का स्वभाव, कई लोगों का व्यवहार ही ऐसा होता है, वो चाहे सामने कुछ, उनके सामने उनके लिए कुछ भी हो जाए, पर लोग उनको कुछ नहीं बताते। वो सोचते हैं ये है ही ऐसे हैं, इनके बारे में क्या बताना है, अपने आप ही लग जाएगा पता। और सफीरा के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। तब पतरस ने उससे कहा, मुझे बता कि क्या तुमने वह भूमि इतने ही में बेची थी? फिर से सवाल उठा। यहाँ पर पतरस से फिर से पूछ रही, क्या इतने की ही बेची थी? वो फिर पाप में सहमति हुई, जो जैसा उसने पति, इसके पति ने बोला था वैसे किया। हाँ जी, इतने की ही बिकी थी, पर वो जो तीन हिस्से रखे हुए हैं उसके बारे में कुछ भी नहीं बताया। एक हिस्से के बारे में बताया कि एक ही हिस्सा जो इत, जो पैसे यही है ना, वो तो हम तो सारे पैसे ले आए हैं, हम तो पूरा का पूरा हिस्सा ले आए हैं, ताकि पूरी कलीसिया धोखे में रहे, खुदा के दास धोखे में रहे। जो परमेश्वर के लोगों को धोखा देते हैं वो पवित्र आत्मा को धोखा देते हैं, जो पवित्र आत्मा को धोखा देते हैं वो परमेश्वर को धोखा देते हैं। और जो लोग धोखा देते हैं और वह उसकी सजा को भी पाते हैं। इन्होंने पाप के अंदर सहमति की, इन्होंने भी कहा हाँ हाँ इतने की ही बिकी है। पतरस ने उससे ये बात पतरस ने उससे कहा, ये क्या बात है, तुम दोनों ने प्रभु के आत्मा की परीक्षा के लिए एका की है? क्या तुमने सलाह की थी? एका करके आए हो तुम लोग, प्लानिंग के साथ आए हो तुम लोग। देख तेरे पति के गाड़ने वाले द्वार पर ही खड़े हैं। फिर पतरस ने कहा कि सुन, अब तूने एका तो कर लिया, अब तूने लालच तो कर लिया, अब तूने झूठ तो बोला है, अब इसका नतीजा भी सुन ले, अब इसका रिजल्ट भी सुन ले। देख तेरे पति के गाड़ने वाले द्वार पर ही खड़े हैं और तुझे भी बाहर ले जाएंगे। वह तुरंत उसके पांव पर गिरी और उसने भी अपने प्राणों को छोड़ दिया। पति पत्नी दोनों ही खत्म हो गए। परमेश्वर ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता। परमेश्वर चाहते हैं उसके लोग ईमानदार हों। परमेश्वर चाहते हैं कि उसके लोग अगर बीज को बोते हैं तो सही नीयत के साथ दें, ताकि परमेश्वर का वचन उनके जीवन में पूरा होए। दो तो तुम्हें दिया जाएगा। इब्रानियों दस की छब्बीस में परमेश्वर का वचन कहता है, क्योंकि सच्चाई की पहचान प्राप्त करने के बाद यदि हम जानबूझकर पाप करते हैं तो इसी के लिए और कोई बलिदान। ये लोग परमेश्वर के वचनों को जानने वाले थे, ये लोग अच्छी कलीसिया में जान जाते थे, लेकिन फिर भी जानबूझकर पाप कर रहे हैं। आज संसार के अंदर भी यही हो रहा है, आज कलीसियाओं के अंदर भी यही हो रहा है। वो परमेश्वर के वचन को जानते हैं, खुदा के दास दासी रोज कहते हैं पवित्र जीवन जियो, पवित्र जीवन जियो, लालच से बचो, धोखा ना करो, झूठ ना बोलो, चोरी ना करो, निंदा ना करो, चुगली ना करो, मुंह से गाली ना दो। पर यहीं से बाहर निकलते हैं तो फिर वही फिर वही पुराना जीवन। उसी टाइम शैतान उनके जीवन में काम करता है। शैतान तभी हमारे जीवन के अंदर काम करता है जिस समय उसको मौका मिलता, वो अवसर की तलाश में रहता है। वो देखता है कि कहाँ पर ये लोग कमजोर पड़ते हैं। जैसे ही वचन से मन हटा तो शैतान आपके जीवन में विचारों में काम करना शुरू कर देगा। इनके मन के अंदर भी तो पहले विचार ही आया होगा, एकदम से नहीं ये सारा कुछ हो गया कि उन्होंने जमीन बेची और उन्होंने आए और पैसा रखा और चलो जी बाकी का पैसा उन्होंने ले गए, एक हिस्सा ले गए। उनकी प्री प्लानिंग थी, काफी दिनों से सोच रहे होंगे कि हम जमीन बेचेंगे, हम सारा पैसा तो नहीं देंगे। जब बातचीत होती होगी, जो जमीन लेने वाला होगा वो भी बताता होगा भाई इतनी लाख की तो होगी ये जमीन है, भाई मैं तो इतना पैसा दूंगा। प्लानिंग तो पहले से चल रही थी। जब उन्होंने देखा इतना पैसा, तभी जब जैसे ही उनके मन में लालच आया वैसे ही शैतान उनके जीवन में काम कर गया। परमेश्वर नहीं चाहते कि हमारे हम भी इस तरीके से काम करें। यदि हम इस तरीके के से काम करते हैं तो अब हमारे लिए कोई बलिदान नहीं बचा, क्योंकि सारे ही बलिदान, सारे ही पापों के लिए परमेश्वर ने अपने प्राणों को दे दिया। यीशु मसीह सारे पूरे संसार के पापों के लिए मारे गए, गाड़े गए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। अब कोई बलिदान रह ही नहीं गया कि जो हमारे पापों के लिए दे दिया जाए। इससे अच्छा ये है कि अपने जीवन को ठीक रीति से रखें। दूसरा तीमुथियुस दो की उन्नीस में परमेश्वर का वचन कहता है, तो भी परमेश्वर की नींव पक्की रहती है और उनके ऊपर उसकी शाप लगी रहती है, क्योंकि प्रभु अपनों को पहचानता है और जो कोई प्रभु का नाम लेता है वह उसे धर्म से बचाए रखता है। परमेश्वर ने शाप लगा रखी है। परमेश्वर आपसे प्रेम करता है, परमेश्वर आपको पहचानता है। जो लोग परमेश्वर का नाम को लेते हैं, यदि सचमुच हम परमेश्वर के नाम को लेते हैं तो परमेश्वर हमें अधर्म से बचाए रखेगा।
सुरक्षा आएगी हमारे जीवन के अंदर तो शैतान को काम करने के लिए कोई भी अवसर नहीं मिलेगा। बल्कि परमेश्वर का वचन कहता है अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। ये वो वक्त आ गया है कि हर एक खुदा के दास को, हर एक विश्वासी को कदम को फूक फूक कर रखने की ज़रूरत है। कहीं ऐसा ना होए कि शैतान लोगों के जीवनों में काम कर जाए, लोग हमारे शैतान हमारे विचारों में काम कर जाए, शैतान योजनाओं के अंदर काम कर जाए। इसलिए ज़रूरी है कि परिपक्व कलीसिया के अंदर जुड़े रहना और जो शिक्षा वहाँ से प्राप्त होती है उस शिक्षा को अपने जीवन के अंदर लेते रहना। सही रीति से हम खाना खा खाएंगे, आत्मा के लिए वचन और शरीर के लिए भोजन का खाना जरूरी है। यदि हम आत्मा को वचन खिलाएंगे तो हमारा आत्मा मजबूत होता जाएगा। यदि शरीर को ही खाना खिलाते रहेंगे तो शरीर मजबूत होता रहेगा। इसलिए यदि हम चाहते कि हमारा आत्मा बचाया जाए और पाप में ना पड़े तो उसके लिए हमें परमेश्वर के वचनों को मानना जरूरी है। उसके लिए परमेश्वर के वचनों की पालना करनी जरूरी है। उसके लिए जरूरी है कि हम परमेश्वर के वचन जो सुनाए जाते हैं उन्हें अपने जीवन के अंदर उतार लें, उनकी पालना करें। यदि हम चाहते हैं परमेश्वर के वचनों की पालना करनी, यदि हम चाहते हैं कि हम भी पहले स्टेप से दूसरे स्टेप पर पहुंच जाएं, तो परमेश्वर के वचन को सीखना और समझना और वचन के मुताबिक चलना हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। हनन्याह और सफीरा जैसे थे वैसे वो दिखना नहीं चाहते थे कि वैसे दिखे थे, वो वैसे नहीं दिखे थे, पर वो चाहते थे कि हमारी असलियत का किसी को पता ना चल जाए, जो हम कर रहे हैं वो किसी को भनक तक ना पड़े। पर वो कुछ समय के लिए भूल गए कि परमेश्वर सब कुछ देख रहा है। वो भूल गए कि परमेश्वर सब कुछ सुन रहा है। उन्होंने अपनी असलियत को छुपाया, पर असली जीवन वो ही है जब असलियत सामने आए। वचन कहता महीन बस्तर की तरह हम होने चाहिए। महीन बस्तर का मतलब ट्रांसपेरेंट। ऐसा नहीं है हमारा दिखावटीपन कुछ होए और जो हमें नहीं दिख रहा वो जीवन कुछ अलग सा है। हमारा बाहर और अंदर का जीवन एक जैसा ही होए। हनन्याह और सफीरा अच्छी कलीसिया में जाने के बावजूद भी वो ट्रांसपेरेंट नहीं थे।
उनका जीवन महीन बस्तर के समान नहीं था। मन के अंदर बुराई छुपी हुई थी। पतरस जी कह रहे कि क्यों तेरे मन के अंदर बुराई है, क्यों तूने ऐसा विचार किया? क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट का जीवन नहीं जी रहे थे। और ट्रांसपेरेंट का जीवन तभी हमारे जीवन के अंदर आएगा जब हम सच्चाई के साथ, मन की सीधाई के साथ काम करेंगे और परमेश्वर के वचन की पालना करेंगे। हमें लालच नहीं करना। कई बार हम भी लालच करते हैं और लालच करते करते कुछ का कुछ और ही बन जाते हैं। इन्होंने भी लालच किया। जब कोई भी मनुष्य लालच करता है तो उसका परिणाम बुरा ही होता है, उसका अंत कभी भी अच्छा नहीं हुआ। इनका अंत अच्छा नहीं था। हनन्याह और सफीरा का अंत अच्छा नहीं था। गेजी का अंत अच्छा नहीं था। यहूदा का अंत अच्छा नहीं था। जिस समय हनन्याह और सफीरा की मौत होगी, वचन कहता है कि वहां पर पूरी कलीसिया के अंदर लोग भयभीत हो गए, डर गए। अपने ही एक हर एक व्यक्ति अपने मन में अपने आप से पूछने लगा, क्या मेरा जीवन ऐसा तो नहीं है? अगर मेरा जीवन ऐसा है तो मुझे भी ऐसा ही परिणाम भुगतना पड़ेगा। अगर यदि आज हमारा जीवन भी ऐसा ही है जिस तरीके से हनन्याह और सफीरा का जीवन था, जिस तरीके से गेजी का जीवन था, जिस तरीके से यहूदा का जीवन था, तो हमें उसका परिणाम भुगतना ही पड़ेगा। अच्छा ये है कि जो ये बातें जो उनके जीवन में हुई है उससे हम एक अच्छी शिक्षा को प्राप्त करें। उससे हमें अच्छे हमें पता लग गया कि यदि हम पाप में जीवन व्यतीत करेंगे, लालच करेंगे, या पाप से भरा हुआ जीवन व्यतीत करेंगे, या परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मानेंगे, तो हमें भी प्रतिफल यही मिलेगा।